Hello friends, welcome to tech exam YouTube channel. Friends, आज की वीडियो आप लोगों के लिए बहुत बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट है, क्योंकि आज की वीडियो में आपके लिए कुछ बहुत ही ज़्यादा अच्छी मोस्ट इम्पोर्टेंट जानकारी देने वाला हूँ कि जो BARC का जो न्यू रिक्रूटमेंट 2023 का अभी निकल के आया है, इसमें बहुत सारे चेंजेस हुए हैं जो कि पिछली जो वैकेंसी आती थी उनमें ऐसा नहीं होता था, लेकिन ये अब जो वैकेंसी आई है इनमें कुछ अलग से बदलाव हुआ है। तो आपको जानना बहुत ज़रूरी है। फॉर्म भरने से पहले आप देख लेना इसके लिए, क्योंकि इसमें जो बदलाव है वो आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो आपको बाद पछताना पड़ सकता है। तो सबसे ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट जो बदलाव किया है इस बार BARC ने, यहाँ पर आप देख सकते हो कैटेगरी सेकंड स्टाइपेंड ट्रेनिंग। तो इसमें क्या है, तीन स्टेज में आपका सिलेक्शन प्रोसेस रहने वाला जो कि पहले भी होता था। स्टेज फर्स्ट में preliminary, stage second advance, stage third में स्किल टेस्ट। लेकिन पहले आपका स्टेज फर्स्ट और सेकंड जो है वो ओ एम आर बेस्ड होता था, लेकिन इस बार क्या है, स्पष्ट लिख के दिया है the computer based test will be conducted, यानी आपका इस बार सी बी टी होने वाला है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होने वाला है। तो इस बार आपका ओ एम आर बेस्ड नहीं रहने वाला है, ठीक है। फर्स्ट बात, सबसे पहले आपको इसमें ये चेंजेस किया गया है कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट इसमें सी बी टी कर दिया गया। और सेकंड इसमें जो है देखिए बहुत अच्छा चेंज किया गया है, जो किया गया है आपका एक तो जो भी बहुत ही अच्छे चेंजेस है, क्योंकि आपका जो रिजल्ट है बहुत जल्दी प्रिपेयर हो जाएगा, तो इसमें भी आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा है। और दूसरा इसमें सेंटर सिटी, जो कि सेंटर सिटी अलग-अलग दिया है, वो भी इसने बहुत अच्छा किया है, क्योंकि पहले एक ही जगह पर एग्ज़ाम कराता था कंडक्ट, तो कुछ लोगों के लिए बहुत ज़्यादा दूर पड़ जाता था, लेकिन अब नियरेस्ट सेंटर सिटी इसने दे दिया है। और गाइज एक और बात आपको जो बहुत ज़्यादा ध्यान में रखना है आपके लिए मैं बता देता हूँ, और जब मैं इसके लिए एक स्ट्रेटेजी पूरी बताने वाला हूँ, एक अलग से सेपरेट वीडियो बनाऊँगा कि आपको BARC exam को क्रैक कैसे करना है, बहुत ही अच्छी स्ट्रेटेजी मैं आप, आपके लिए बताने वाला हूँ। लेकिन यहाँ पर आपके लिए थोड़ा सा ध्यान देने वाली बात है, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, बहुत बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट यहाँ पर बात ध्यान से सुनिएगा, मैं क्या आपको बताने वाला हूँ। देखिए यहाँ पर इसमें लिखा है, होता क्या है कि देखिए नोटिफिकेशन सभी के पास है, लेकिन इसको सही से कोई रीड नहीं करता, केयरफुली रीड नहीं करते हैं। यहाँ पर लिखा गया है candidate with lower negative mark in stage two to be placed higher on the merit list. होता क्या है, कैंडिडेट एग्जाम देने के बाद कहते हैं नहीं मेरे तो आर 140 नंबर थे और मेरे दोस्त के भी 140 नंबर है, लेकिन वो मेरे से आगे कैसे। इसमें स्पष्ट बोला गया है कि आपको कम से कम नेगेटिव मार्क यानी कम से कम गलत करना है, तो आप मेरिट लिस्ट में ऊपर रखे जाओगे, आपका ना, नाम जो मेरिट लिस्ट में ऊपर आएगा। और भी यहाँ पर दूसरी बात यह है, इसमें लिखा गया है candidate with higher mark in stage first to placed higher on the merit list. आपके फर्स्ट स्टेज में अगर अच्छे नंबर है तो मेरिट लिस्ट में ऊपर उसका नाम होगा। और थर्ड इसमें बात है candidate with lower negative mark in stage first to placed higher on the merit list. और स्टेज फर्स्ट में आपको कम से कम नेगेटिव, कम से कम गलत करना तो भी आप मेरिट में ऊपर आओगे। और देखिए फोर्थ यहाँ पर लिखा गया है candidate with higher positive mark in mathematics.
आपका जो फर्स्ट एग्जाम होता है उसमें 20 क्वेश्चन मैथमेटिक्स के, 20 क्वेश्चन साइंस के, 10 क्वेश्चन जीके के करंट के रहते हैं। तो अगर आप मैथमेटिक्स में अच्छे नंबर लाते हो तो आपको मेरिट में ऊपर रखा जाएगा, और इसके बाद अगर आप साइंस में अच्छे नंबर लाते तो आपके लिए मेरिट में ऊपर रखा जाएगा। और यहाँ पर आपके लिए पता ही होगा कि आपको 40% मार्क लाना है अनरिजर्व कैटेगरी में फाइट करने के लिए, और अगर आपकी other category S C S T O B तो आपके लिए 30% मार्क्स लाना है इसमें आपके लिए क्वालिफाई होने के लिए। जो आपकी, जो आपकी मेरिट बनती है उसमें एडवांस टेस्ट से बनती है। और इसमें एक और बात यहाँ पर बोला गया है कि एडवांस टेस्ट के लिए 4 से 5 गुने बच्चे लिए जाएंगे, जो कि पहले देखिए यहाँ पर स्पष्ट लिखा गया है, देखिए stage two but will not exceed four to five times the number of vacancy in each the skill test will based on go and no go basis. आपका जो स्किल टेस्ट है वो go and no go basis रहने वाला है, लेकिन स्किल टेस्ट के लिए यहाँ से 4 से 5 गुना बच्चा जो स्टूडेंट है वो बुलाया जाएगा। पहले 3 गुना ही स्टूडेंट लिए जाते थे, लेकिन इस बार 4 से 5 गुना स्टूडेंट को लिया जाएगा। तो ये कुछ बातें थी बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है। बाकी आपके लिए कल 24 तारीख से इसका स्टार्ट होने वाला है। देखिए एक बात बता दूं, जो इसका फॉर्म फिलअप होने वाला है इसमें जो सर्वर दिया गया है वो विंडो का सर्वर दिया गया है। तो बहुत से स्टूडेंट हैं जो मोबाइल से फॉर्म फिलअप नहीं कर पाएंगे, बट एक ऐप है उसके थ्रू आप इसमें ही डेस्कटॉप साइट खोल सकते हो। जो क्रोम पर डेस्कटॉप साइट होती है उसमें, उसमें विंडो सर्वर है जो नहीं चलता है, लेकिन एक ऐप है, उस ऐप के ज़रिए मैं आपके लिए मोबाइल से फॉर्म भरना बताऊँगा। तो पूरी सेटिंग स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताऊँ क्या करना है उसमें, कैसे आपको ऐप डाउनलोड करना है। उसमें भी एक सेटिंग करनी पड़ती है जब आपका उसमें कंप्यूटर डेस्कटॉप साइट बनता है, और उसके बाद आप इसमें मोबाइल से अपने फॉर्म को आसानी से भर सकते हो। तो वीडियो ज़रूर देखना, अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि आपको पहले वीडियो मिल जाए और आप फॉर्म अपने मोबाइल से घर बैठे ही भर पाओ, क्योंकि आप मोबाइल से फॉर्म नहीं भर सकते। इसमें जो वेबसाइट दी गई है उस वेबसाइट मैंने अभी चेक किया तो ओनली विंडो का सर्वर दिया गया है, मोबाइल में वो नहीं चल सकता है। तो ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ये कुछ महत्वपूर्ण बातें थी जो आपके लिए जानना जरूरी थी। अगर आपको जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, सभी दोस्तों में शेयर जरूर कर देना ताकि सभी स्टूडेंट के लिए जानकारी पता चल सके। अगर कोई अभी भी डाउट है तो कमेंट करिए। Thanks for watching and bye bye.